नमस्कार, आदाब, TRAVELMASTI यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। मैं हूं श्याम सिंह चौहान। दोस्तों, आप सोच रहे होंगे 2022 में पिकनिक कहां मनाने के लिए जाएं, तो इसमें TRAVELMASTI आपकी सहायता करेगी, आपको बताएगी JHARKHAND के KHUNTI जिला का 10 ऐसा टॉप PICNIC SPORT जहां पे आप पिकनिक मनाने जा सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं। नंबर 10 में है रानी फॉल। ये KHUNTI जिला से 15 किलोमीटर दूर KHUNTI जमशेदपुर के रास्ते में स्थित है। KHUNTI से आप 15 किलोमीटर चलने के बाद जमशेदपुर रोड में आपको वहाँ पे एक बोर्ड भी दिखाई देता है जिसमें रानी फॉल लिखा हुआ है। हालांकि ये कोई फॉल नहीं है, ये एक महज नदी है और गवर्नमेंट के द्वारा यहाँ पे बैठने के लिए, खेलने के लिए सब कुछ यहाँ बना दिया गया है। और यहाँ पे शेड है बैठने के लिए, बच्चों के खेलने के लिए। और यहाँ पे एक वॉच टावर भी है, एक नहीं दो तीन वॉच टावर है, जिससे कि आप यहाँ के जो सुंदर LOCATION है उसको आप देखकर खुश हो सकते हैं। नंबर 9 में आता है रिमिक्स फॉल। ये KHUNTI जिला के दीरीगाड़ा गांव में स्थित है रिमिक्स फॉल। हालांकि ये भी कोई फॉल नहीं है, महज एक नदी है। यहाँ तक आने के लिए आप KHUNTI के रास्ते भी आ सकते हैं और टाटा रोड से भी या जमशेदपुर रोड से भी आप तैमारा घाटी होते हुए आ सकते हैं। बताते चलें कि रिमिक्स फॉल कोई फॉल नहीं है, ये दीरीगाड़ा गांव में स्थित है। नंबर 8 में आता है दसम फॉल। दसम फॉल ये KHUNTI जिला का आधा हिस्सा में पड़ता है और रांची जिला का आधा हिस्सा में पड़ता है। आप KHUNTI के तरफ से भी आ सकते हैं और रांची की ओर से भी आ सकते हैं। दसम फॉल एक मशहूर KHUNTI जिला का फॉल है। आधा हिस्सा रांची में, आधा हिस्सा KHUNTI में पड़ता है। और यहाँ पे सारी सुविधाएं हैं, पार्किंग वगैरह है, कुछ चार्ज भी देना पड़ता है, होटल वगैरह है और आप इसका आनंद ले सकते हैं। लेकिन बताते चलें, यहाँ पे खाना बनाने जैसा कोई सुविधा नहीं है, ऊबड़ खाबड़ पहाड़ और पर्वत है, तो फिर यहाँ पे थोड़ा सा दिक्कत हो सकती है। लेकिन यहाँ पे होटल्स वगैरह बहुत यहाँ पे है, जिसमें कि भेज और नॉन वेज आपको खाना मिल सकता है। नंबर 7 में PERWAGHAGH वाटरफॉल या PICNIC SPORT कहें, ये आपको JHARKHAND के KHUNTI जिला का मुरहू प्रखंड में स्थित है। रांची चाईबासा रोड में ये स्थित है PERWAGHAGH वाटरफॉल। यहाँ पे लोग पिकनिक मनाने आते हैं और बहुत बड़ा स्पेस है, यहाँ पे जंगल है, पहाड़ है और खाना बनाने जैसा जगह है। यहाँ पे लोग खाना बना सकते हैं, खा सकते हैं, एंजॉय कर सकते हैं। और ये बहुत बड़ा फॉल नहीं है, एक छोटा सा फॉल है और गवर्नमेंट के द्वारा यहाँ पे पार्किंग वगैरह का व्यवस्था करा दिया गया है। और यहाँ भी गाड़ी का जो शुल्क होता है वो देना पड़ता है।
नंबर सिक्स में आ, आता है बाघलता वाटरफॉल। बाघलता वाटर कर्रा प्रखंड में स्थित है। कर्रा प्रखंड से महज तीन किलोमीटर दूरी पर आपको आना होगा। ये आपको कर्रा और तोरपा का रोड जो जाती है उस रोड में स्थित है। कर्रा से आप तीन किलोमीटर तोरपा रास्ते पर आएंगे तो वहाँ पे बोर्ड लगा हुआ है बाघलता वाटरफॉल। हालांकि बताते चलें कि बाघलता वाटरफॉल कोई फॉल नहीं है, महज एक नदी है और यहाँ पे फॉल्स का नज़ारा आप सिर्फ बरसात के दिनों में ले सकते हैं, बाकी दिनों में नदी सूखा हुआ रहता है और यहाँ फॉल जैसा कोई नज़ारा आपको दिखाई नहीं देता है। नंबर फाइव में आता है उलुंग जलप्रपात। ये आपको JHARKHAND के KHUNTI जिला का रनिया प्रखंड में स्थित है। रनिया प्रखंड से इसकी दूरी कम से कम आठ किलोमीटर की होगी। ये भी एक नदी है और यहाँ भी फॉल है, लेकिन फॉल आपको दिखाई लगभग नहीं देता है क्योंकि फॉल जो है वो अंदर घुसा हुआ है। नंबर फोर में चंचला घाघ आता है। ये JHARKHAND के KHUNTI जिला का तोरपा प्रखंड में स्थित है चंचला घाघ। ये तपकरा के रास्ते आपको तीन किलोमीटर जाने के बाद आगे वाई पॉइंट आता है। एक तरफ आपको रनिया प्रखंड की ओर ले जाएगा और दाहिने तरफ जा, जाते हैं तो ये चंचला घाघ आपको मिलेगा। ये एक PICNIC SPORT है, यहाँ कोई वाटरफॉल जैसा जगह नहीं है और यहाँ पे स्पेस है गाड़ी रखने के लिए, आप निजी वाहन से भी आ सकते हैं, बाइक से भी आ सकते हैं। और यहाँ पर अभी तक किसी प्रकार कोई शुल्क नहीं लिया जाता है। जब मैं वीडियो बना रहा हूँ तब की बात कर रहा हूँ, बाद में अगर शुल्क लगेगा वो अलग बात होगी। नंबर थ्री में आता है Satdhara PICNIC SPOT. Satdhara PICNIC SPOT JHARKHAND के KHUNTI जिला का तोरपा प्रखंड से महज पाँच किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। तोरपा मेन रोड से बजरंगबली मंदिर के पास से आपको आधा आधा किलोमीटर या फिर उससे भी कम आपको जा, जाने के बाद तपकरा वाला रास्ते में, तोरपा तपकरा के रास्ते में एक न्यूडोन स्कूल आता है, वहाँ से आपको दाहिना चलना है और यहाँ से आपको कम से कम चार किलोमीटर या साढ़े चार किलोमीटर के बाद दो चार गांव पार करने के बाद आपको सातधारा PICNIC SPOT मिलेगा। वहाँ भी आप इंजॉय कर सकते हैं। और यहाँ भी कुछ शुल्क देना पड़ता है क्योंकि यहाँ के समिति के सदस्य और ग्रामीण पार्किंग के लिए जगह बनाए हुए हैं, तो आप यहाँ पे अपना निजी वाहन, बाइक वगैरह, कार वगैरह से आ सकते हैं और यहाँ पे पिकनिक मना सकते हैं। वैसे हर साल यहाँ भी काफ़ी भीड़ होती है।
नंबर दो में आता है पंडा पिड़िंग फॉल। पंडा पिड़िंग फॉल बताते चलें, ये PERWAGHAGH जाने का रास्ता में है। तोरपा से आप मेन टाउन से यानी बजरंगबली मंदिर के पास से सीधा चलते हैं तो एक गांव सात किलोमीटर के बाद एक गांव आएगा जिसका नाम है तपकरा। और तपकरा बाजार टांड के पास ये शहीद स्थल जो आप देख रहे हैं, यहाँ भी वाई पॉइंट बना हुआ है, एक लेफ्ट गया है और एक राइट गया है। तो यदि आप लेफ्ट में जाते हैं तो PERWAGHAGH का रास्ता या फिर पंडा पिड़िंग फॉल आपको मिलेगा। तो पंडा पिड़िंग फॉल जाने के लिए आपको PERWAGHAGH के रास्ते कम से कम तीन किलोमीटर जाने के बाद, एक दो गांव पार करने के बाद वहाँ पे आपको वाई पॉइंट मिलेगा। और उसके बाद आप लेफ़्ट जाते हैं तो PERWAGHAGH चले जाइएगा और अगर राइट रास्ता आप लेते हैं तो पंडा पिड़िंग फॉल जाइएगा। हालांकि पंडा पिड़िंग फॉल अभी विकसित नहीं है और बिल्कुल सुदूर जंगल के अंदर है। और TRAVEL MASTI का सजेशन है कि आप यहाँ तक ना आएँ क्योंकि यहाँ जंगली जानवरों का खतरा है, ज़्यादातर आपको हाथियों का आतंक मिल सकता है। TRAVEL MASTI पूरी टीम के साथ गई थी और डरे सहमे हुए थे हम लोग भी, लेकिन हमें शूट करना था वीडियो, तो हम बरसात के जस्ट बाद गए हुए थे। तो वहाँ पे ये जो नज़ारा आप देख रहे हैं हमने शूट किया। नंबर एक में आता है सबसे टॉप का फॉल, JHARKHAND के KHUNTI जिला का सबसे TOPFALL है PERWAGHAGH वाटरफॉल। आप यहाँ बेशक जा सकते हैं, हर साल यहाँ पर लोग आते हैं और तीन सौ पैंसठ दिन यहाँ पर लोगों का आना जाना लगा रहता है, चाहे वो पिकनिक का सीज़न हो या ना हो, लोग यहाँ पे आते हैं। और बताते चलें कि पिछले दो तीन सालों में तीन चार लोगों की यहाँ मौत भी हो गई है। तो आप जब भी आएँ तो सावधानी बरतें, फॉल के नज़दीक ना जाएं, सेल्फी लेने की कोशिश ना करें। और यहाँ पे JHARKHAND गवर्नमेंट और JHARKHAND पर्यटन विभाग के द्वारा यहाँ पे बहुत कुछ बना दिया गया है। आ, जैसा आप देख सकते हैं यहाँ पे पार्किंग है, यहाँ भी शुल्क लगता है और यहाँ काफ़ी भीड़ होती है। आप बिना सीजन के भी आ सकते हैं, वैसे कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, लेकिन गिने चुने लोग ही आपको बिना सीजन में मिलेंगे। और सीजन के वक्त में या फिर पिकनिक के समय में, जनवरी के महीने में, फरवरी के महीने में आप आते हैं तो यहाँ काफ़ी भीड़ मिलेगी। हज़ारों की संख्या में लोग यहाँ पे पिकनिक मनाने के लिए आते हैं। और ये सारंडा के जंगल के बीच में है, लेकिन मेन रोड होने के कारण और तपकरा पुलिस यानी तपकरा थाना वहाँ पे मुस्तैद रहती है, किसी प्रकार का कोई अनहोनी घटना ना हो। और यहाँ पे आपको पिकनिक के सीज़न में पर्यटन मित्र भी आपको मिलेंगे। यहाँ पे लकड़ी के नाव बनाया जाता है जिससे कि फॉल का नज़ारा आप ले सकते हैं। लकड़ी का पुलिया भी बनाया जाता है क्योंकि दूसरे साइड पार होने के लिए बीच में पानी का बहुत तेज़ रफ्तार चलता है तो वहाँ पार नहीं हुआ जा सकता है, लेकिन सीजन में यहाँ पे लोग लकड़ी का पुलिया का निर्माण कराते हैं और काफ़ी भीड़ होता है।
तो दोस्तों, ये JHARKHAND के KHUNTI जिला का 10 वाटरफॉल है। तो कहीं पे जाया जा सकता है कर, और कहीं पे नहीं जाया जा सकता है, क्योंकि TRAVELMASTI आपको यही बताती है जहाँ पे जाया जा सकता है वहाँ TRAVELMASTI सजेस्ट करेगी कि आप जा सकते हैं, और जहाँ पे नहीं जा सकते हैं वहाँ पे TRAVELMASTI मना करती है। तो दोस्तों, ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताइएगा, और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि और लोग भी इस वीडियो का आनंद ले सकें और पिकनिक मनाने के लिए आ सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय JHARKHAND।